Hello friends, welcome to my YouTube channel online fast trick. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं सीआरपीएफ के अंतर्गत बम्पर भर्ती आप लोगों के लिए आ चुकी है। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है देख सकते हैं फ्रेंड्स, जैसे कि आप थंबनेल पर देख रहे हैं, टेक्निकल और ट्रेड्समैन के लिए, ठीक है। यहाँ पर दो तरह की आपकी पोस्ट है आपकी निकल कर आ रही है। फ्रेंड्स, यहाँ पर फुल सिलेक्शन प्रोसेस बताने वाला हूँ। इसमें height, chest, running, experience certificate, last date और एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, पोस्ट कितनी होने वाली है, फ्रेंड्स सब कुछ इस वीडियो में कवर करने वाला हूं, जो कि किसी भी प्रकार की वीडियो देखने को आपकी जरूरत नहीं पड़ेगी। इस वीडियो देखने के बाद सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। बिल्कुल फ्रेंड्स, यहाँ पर नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको मैं यहाँ पर अपडेट देने वाला हूँ। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर मानता हूँ कि इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके लिए अब यहाँ पर जो है नहीं आने वाली है, ठीक है। अगर इस वैकेंसी के अंदर आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं फ्रेंड्स, तो फॉर्म जरूर अप्लाई करना। और यहाँ पर सब कुछ मैं बिल्कुल जो स्टेप बाय स्टेप होता है ना, सिलेक्शन प्रोसेस कि, किस प्रकार होता है, वो सब कुछ यहाँ पर मैं आपको अपडेट देने वाला हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर आपको जॉब से रिलेटिव अपडेट प्राप्त होती रहती है फ्रेंड्स, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो चलिए फ्रेंड्स, अब चलते हैं हम इसकी ऑफिशियल साइट पर, वहां से जो नोटिफिकेशन है अपडेट हुआ है, ठीक है, उसको आ, उसके बारे में, मतलब इस वैकेंसी का फुल विस्तार, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, होने वाला है, सबसे पहले क्या होगा, ठीक है, वो सब कुछ मैं आपको अपडेट देने वाला हूं। सबसे पहले बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है ये सीआरपीएफ के अंतर्गत वैकेंसी आई हुई है ट्रेड्समैन के लिए, ठीक है। जो आपके सिपाही और तकनीकी यानी कि जो टेक्निकल वाले होते हैं वो ट्रेड्समैन, ठीक है, उनके लिए है। यहाँ पर जो है पुरुष महिला यानी कि फीमेल और मेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, दोनों एलिजिबल है। बट यहाँ पर सुन लीजिए, सबसे पहले आपको मैं बताना चाहूंगा फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है आपकी ऑनलाइन आवेदन जमा करने की तिथि जो है 27 मार्च से यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। ऑनलाइन आवेदन प्राप्त और करने ऑनलाइन शुल्क भुगतान की जो अंतिम तिथि रहने वाली फ्रेंड्स वो 25 अप्रैल यहाँ पर रहने वाली। कुल मिला के ये फ्रेंड्स वन मंथ आपके पास है, अच्छे से फॉर्म अप्लाई कीजिए और उसके बाद आप तैयारी में लग जाइए। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा फ्रेंड्स, इसमें जो आपका कंप्यूटर आधारित टेस्ट के लिए प्रवेश पत्र जारी किया जाएगा, जो कि 25/6/2023 से और सॉरी ट्वेंटी यानी कि ट्वेंटी से लेकर आपके और यहाँ पर अप्रैल, मतलब कुल मिला के ये आपका जारी रहेगा, मतलब आपके पास यहाँ पर। और अगर बात कर ले फ्रेंड्स, यहाँ पर जो आपका ऑनलाइन यहाँ पर एग्जाम होने वाला फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं, ये कुछ डेट्स हैं इंपॉर्टेंट जो इन्होंने पहले नोटिफिकेशन में दिया हुआ है कि भाई इस इस डेट को हम ये कराने वाले हैं। तो फ्रेंड्स इसके माध्यम से आप देख सकते हैं, ठीक है। बट कोई नहीं, यहाँ पर हम जो आपको सबसे पहले जो है इसमें जो है आपका ऑनलाइन तरीके से एग्जाम लिया जाएगा, उसके बाद आपका फिजिकल किया जाए लिया जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम जानने की कोशिश यहाँ पर आपको बताने की कोशिश ये करते हैं फ्रेंड्स कि इसमें जो ऑनलाइन तो होना मतलब किस प्रकार का सिलेबस आने वाला है, इसकी सैलरी। सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर हम वेतन के जो है सीआरपीएफ टेक्निकल ट्रेड्समैन के अंतर्गत जो वैकेंसी आई हो उसका उसमें सैलरी कितनी मिलेगी आपको सिलेक्शन जब आपका हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इक्कीस हज़ार से लेके और उनहत्तर हज़ार यानी कि इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार सौ पर मंथ सैलरी आपको मिलने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स अगर बात कर ले कि आपकी पोस्ट कितनी होने वाली है तो फ्रेंड्स यहाँ पर नौ हजार दो सौ बारह वैकेंसी, भाई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको नहीं देखने को मिल सकती है। जो कि पुरुष होने वाले हैं इसमें नौ हजार एक सौ पाँच और महिला के लिए एक सौ सात वैकेंसी यहाँ पर है, ठीक है। तो देख सकते हैं दोनों ही उसमें ये फ्रेंड्स आपके जो है पुरुषों की रिक्तियां मतलब किस स्टेट में कितने कितने जो है, जैसे कि यहाँ पर अगर आंध्र प्रदेश की बात करें फ्रेंड्स यहाँ पर जो है चालक 145 चाहिए और मोटर मैकेनिकल वाहन जो रिपेयरिंग करते हैं उनको 22 चाहिए, सात मोची चाहिए, पाँच बढ़ई है ना, इस प्रकार से तेरह दर्जी और छः ब्रश पेंट और दो पाइप बेंट, इस प्रकार से माली, पांच माली, तीन पेंटर, इस प्रकार से। ये जो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है आपकी इस प्रकार से स्टेट है, स्टेट में कितने कितने वो चाहिए। जैसे आंध्र प्रदेश है तो यहाँ पर जो है ना ये आपकी पोस्ट है इस प्रकार से। तो यहाँ पर टोटल जो आंध्र प्रदेश में 424 जो स्टूडेंट्स मतलब कैंडिडेट चाहिए, जैसे कि बारह सोलह धोबी हो गए यहाँ पर, बारह नाई हो गए और तैंतीस सफाई कर्मचारी, इस प्रकार से ये ट्रेड है। इस ट्रेड में इस स्टेट में इतनी इतनी चाहिए, ये तो भाई ये रही, ठीक है। तो ये आप खुद देख सकते हैं, अगर मैं यहाँ पर आपको अपडेट दूंगा तो ये काफ़ी लंबी वीडियो हो जाएगी, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन डाउनलोड करके, ठीक है। तो कुछ रिजर्व में भी है भाई इसमें, ठीक है। सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर जान लेते हैं कि भैया इसमें जो है आपकी आयु सीमा कितनी होनी चाहिए, ठीक है। तो देखो भाई आपकी जो आयु सीमा है वो समथिंग यहाँ पर जो है आपकी 21 वर्ष से, यानी कि कुल मिला के यहाँ पर 18 से अगर 27 वर्ष की आपकी आयु है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें 18 से 23 वाले भी हैं, मतलब ट्रेड किस ट्रेड में आप फॉर्म अप्लाई करने करने वाले हैं उस ट्रेड के अनुसार आपकी एज जो है काउंट होने वाली है, ठीक है। इस प्रकार से आपकी एज काउंट की जाएगी, मैक्सिमम 18 से 23 और मैक्सिमम मिनिमम आपकी 18 से 23 और फिर 18 से जो है 27 साल आपकी एज होनी अनिवार्य है, ठीक है। इस प्रकार से तो आप देख लेना कि किस ट्रेड में फॉर्म अप्लाई कर रहे हो तो उसकी अलग से एज काउंट की जाएगी। और छूट की बात, जैसे फ्रेंड्स यहाँ पर आपको S C S C O B C को मिलती है वो पाँच तीन साल की जो भी है वो देख सकते हैं, ठीक है, इस प्रकार से। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम आपको अपडेट ये देना चाहते थे फ्रेंड्स कि आपका जो इसमें प्रोसेस रहने वाला है वो यहाँ पर क्या रहने वाला है, ठीक है। तो जैसे ही फ्रेंड्स यहाँ पर शैक्षिक योग्यता की बात कर ले, सबसे पहले सबको माइंड में एक डाउट रहता है कि भैया ट्रेड हम फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं बट क्वालिफिकेशन क्या। देखो भाई यहाँ पर मैट्रिक मांगा गया है, ठीक है। मैट्रिक का मतलब टेंथ पास अगर आप हैं तो फॉर्म इजीली आप अप्लाई कर सकते हैं। ट्रेडमैन में ही अधिकतर जो है टेंथ पास होना ही अनिवार्य होता है, ठीक है। यहाँ पर सिपाही चालक के लिए अगर बात करें, किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड अथवा केंद्रीय या राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय कम से कम कम से कम जो मैट्रिक या समक्ष, ठीक है, या उससे ऊपर लेवल का हो या प्लस मैट्रिक प्लस हो, ठीक है। कुल मिलाकर matric plus tenth, tenth base पे आपकी ये वैकेंसी है। अगर बात करें यहाँ पर ये कांस्टेबल की थी, अगर ट्रेड टेक्निकल की बात करें तो यहाँ पर heavy transport, heavy driving licence होना चाहिए भर्ती के लिए। भर्ती के समय ड्राइविंग टेस्ट पास करना चाहिए, मतलब थोड़ी बहुत नॉर्मल सी वो होनी चाहिए यहाँ पर जो चालक है ड्राइवर की है, ठीक है, इस प्रकार से। तो इस प्रकार से यहाँ पर टेंथ वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, ट्वेल्थ वाले भी। देखो यहाँ पर सिपाही मोटर वाहन मैकेनिकल की है। शैक्षिक अगर इसकी योग्यता की बात करें, अगर आप सिपाही मोटर वाहन मैकेनिकल के लिए अप्लाई करना चाहते हैं इस ट्रेड के लिए, तो आपको ओनली सिंपल सा आपको कितना पास मांगा गया है, ट्वेल्थ पास, ठीक है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं, टेक्निकल के लिए ये है, ठीक है। तो आप नोटिफिकेशन जो है इजीली डाउनलोड करिए, अच्छे से इसको रीड कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अब यहाँ पर जल्दी से जो ये सेंटर आपके कहाँ कहाँ पर हैं, ठीक है। तो आपके स्टेट, किस स्टेट को चुनना चाहते हैं, तो आप बात कर लेते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर जो आपकी इसमें सौ रुपये फीस लगने वाली है और आपका जो कंप्यूटर बेस सबसे पहले एग्जाम होना है तो 25 नंबर की यहाँ पर रीजनिंग आएगी, 25 नंबर का मैथ आएगा और 25 नंबर की हिंदी या इंग्लिश आएगी और यहाँ पर जीके नॉलेज आपकी होने वाली है। दो घंटे का समय मिलने वाला है। निगेटिव मार्किंग आपकी इसमें 0.25 की रहने वाली है, ठीक है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले भैया आपका एग्जाम होने वाला है, ये आपका सिलेबस है, नोटिफिकेशन अच्छे से डाउनलोड कीजिए और इसको रीड कर दीजिए, ठीक है। हाइट की अगर बात करें फ्रेंड्स, जब आप नेक्स्ट फेस आता है आपका सेकंड, जब आप एग्जाम पास कर लेते हो उसके बाद आपका फिजिकल होता है। फिजिकल में हाइट जो आपकी सबसे पहले लंबाई नपेगी, यहाँ पर 170 सेंटीमीटर आपकी लंबाई होनी चाहिए और बाकी जो इस कैटेगरी से आते हैं उनकी नॉर्मल एक बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर जो इस कैटेगरी से आते हैं। महिलाओं की जो अगर बात करें एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर आपकी हाइट यहाँ पर ली जाएगी। तो इस इस प्रकार से है, ठीक है। ट्रेडमैन की जितनी भी समथिंग होती हैं इनमें जो है आपकी हाइट इतना लेते ही हैं, ठीक है। तो मैक्सिमम इतना था, चेस्ट सतहत्तर से वही अठासी सेंटीमीटर ये आपका, ठीक है, इतना नॉर्मल सा है। तो रेस की अगर बात करें चौबीस मिनट में पाँच किलोमीटर रेस, ये जो फिजिकल के टाइम पे होने वाला है, ठीक है, ज़्यादा कुछ नहीं है, नॉर्मल सा है। तो फ्रेंड्स आई होप कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक, चैनल पर अगर आप पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में मालूम कर सकते हैं। मिलेंगे फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।